बच्चों, पिछले वीडियो में हमने जाना सीतियुद के दोर के बारे में और फिर हमने देखा कि कैसे पूरा विश्व दो खेमों में बट गया था, दो धुरुवेता का आलम था अब हम चलेंगे अगले अध्याई की और जो है दो धुरुवेता का अंत जो दो धुरुवेता हमने जानी थी अध्याई एक में की कैसे दो धुरुवे विश्व बन गया था, कैसे उस दो धुरुवेता को चुनोते मिलने सुरू हो गई थी अब हम जानेंगे कैसे अंत हुआ था उस दो धुरूवियता का अर्था जो दो ख्यमों में बटा हुआ था विश्वे उस कहानी का क्या अंत रहा तो चलिए चलते हैं और जानते हैं क्या रहा इसका परिणाम यहां कुछ तस्विरें आपको दिखाई दे रही हैं यह तस्विरें संबंदित हैं 1989 में बर्लिन की दिवार तोड़ने से संबंदित गटना 1989 की है इससे पहले हम थोड़ा सा चलें तो ये बर्लिन की दिवार बनी हुई थी पूर्वी जर्मनी और पस्चिमी जर्मनी को अलग करने के लिए और ये दिवार सीतियुद के चरम दोर में बनी थी और ये दिवार सीतियुद का या फिर कहीं दो धुर्विय विश्व का सबसे बड़ा प्रतीक थी 1989 में पूर्वी जर्मनी की आम जनता ने इस दिवार को तोड़ गिराया था और इस दिवार के तोड़ने का ये जो नाटकी ए घटना कर्म था यही दो धुल्विता की अंत की ओर ले चलता है पूरे विश्वगों बहुत सारे देश अब ऐसे थे सोव्यत खेमे के जो की सामेवादी व्यवस्ता को छोड़ रहे थे सामेवादी व्यवस्ता से विलग हो रहे थे और सोव्यत संग था वो बिना किसी कारेवाई की इसको चुपचाब देखना पड़ रहा था कारण था कि अब ये विरोध अब जनता द्वारा अंजाम दी जा रही थी तो अब इन सारे गटनाओं की परिनीती होती है सोवियत संग के विक्टन के रूप में और खत्म होता है अंत दूसरी दुनिया का अंत की ओर चलते हैं हम और खत्म होती है द्वीधुर्वियता तो चलिए देखते हैं और जानते हैं सोवियत संग के विक्टन के बारे में सबसे पहले हम जानेंगे सोवियत प्रणाली को ये सोवियत प्रणाली क्या थी तो रूस में 1917 में समाजवादी क्रांती हुई थी और इस समाजवादी क्रांती के फलस्वा रूप सोवियत समाजवादी गंडराजे अस्तित्व में आया था और इस गंडराजे ने पुंजिवाद की विरोध में समाजवाद के आदर्शों पर समता मूलक समाज की इस्थापना की थी यह अर्थ व्यवस्था को योजना बद और राज्ये की नियंत्रण में रखने के पक्ष में थे अर्था सोवियत प्रनाली में जो अर्थ व्यवस्था थी वो नियंत्रित थी और राज्ये के पक्ष में थी यहां नेजी समपती के संस्ता को समाप्त करना और समाज को समानता के सिधान्त पर रखने की कोसिस की गई थी या नीजी संपति के जो संस्ता है उसको समाप्त करके और एक तरह से पूरे समाज को समानता की स्थिति में आर्थिक रूप से समानता की स्थाप्तना यहाँ पर करनी थी और यहाँ पर कम्यूनिस्ट पार्टी एक मातर पार्टी थी और अन्य राजनितिक दलों के लिए और विपक्ष के लिए यहाँ कोई स्थान नहीं था, कोई जगह नहीं थी इसे दूसरी दुनिया कहा जाता है, दूसरी दुनिया में वो देश थे जिनको सोवियत सेना ने फासी वादी ताकतों से मुक्त करवाया था यह समाजवादी खेमे के देश थे और इनका नीता था समाजवादी सोवियत गणराज्य राजमितिक और सामाजिक व्यवस्था की प्रणाली थी वो सोवियत संग की समाजवादी की प्रणाली की तरज पर ही आधारित थी तो ये सारे की सारे देश कहलाये थी दूसरी दुनिया की देश जिनके नीता थे वो सोवियत संग था जहां समाजवादी सामेवादी प्रणाली अपनाई थी और इनको इस रूस ने ही फासिवादी ताखतों से मुक्त करवाया था सोवियत संग था वो दिते विश्वयुद के बाद में महाशक्ती के रूप में उभरा था इसकी अर्थ व्यवस्था भी विक्षित थी उन्नत संचार प्रणाली यहां पर थी विसाल ओर्जा संसाधन यहां पर थे और दूरदराज के इलाकों में आवागमन की सुुवय वस्थित और विशाल प्रणाली यहां पर हुआ करती थी गरेलू उपभोगता उपभोग भी यहाँ पर उन्नत अवस्था में था सरकारी बुनियादी जरुरत की चीजें जैसे की स्वास्थे शुरक्षा, सिक्षा, बच्चों की देखबाल, लोक कल्यान, आदी रियायती दरपर उपलब्द थी बेरुजगारी यहाँ पर नहीं थी और भूमी और अन्य उत्पादक संस्थाओं पर स्वामित्व और नियंद्रन राज्ये का था अर्थात सरकार का था देखने में यहाँ हमें लग रहा है कि कितनी उन्नत सासन प्रणाली थी या फिर कितने सुख चैन से यहाँ की जनता रहे रही थी साइद यहां कोई परिशानी किसी को नहीं होगी क्योंकि हम देखें संचार यहां उन्नत अवस्था में है उर्जा संसादन उन्नत अवस्था में है सरकारी हम बात करें कारिये जैसे कि सिक्षा है चेकित्सा है लोग कल्यान के कारिये हैं तो वो भी सरकार द्वारा अच्छे से किये जा रहे थे तो फिर क्या आही समश्या क्या रहे कारण चलिए जानते हैं समश्याओं की बारे में तो देखिए सोवियत संग की अधिकांस संस्थाओं में सुधार की जर्रत आनपड़ी थी। की नियंतरण में थे, सरकार की नियंतरण में थे। और इस वज़े से सरकार का काम करने वाले जो नोकर शाह थे उनका सिकंजा अबकस चला था और प्रणाली थी, वो सत्तावादी हो गई थी। और लोकतंत्र और अभिव्यक्ति की आजादी लोगों के पास नहीं रहे गई थ इस सत्तावादी प्रणाली के कारण अब जो संस्थाएं थी वो ब्रस्टाचार से कहें की परिपूरित हो चुकी थी, ब्रस्टाचार इन संस्थाओं में बहुत आ चुका था, भी लोक कल्यान की संस्थाओं नय रहे कर एक तरह से ब्रस्टाचार की संस्थाओं रहे गई अम्रीका के साथ हतियारों की बड़ी उच्च unanim कोटी की एक इपन बड़ी ही तिवर प्रतिष्प्रधा और बड़ी ही हतियारों की उची होड में ये सामिल हो गया था तो इसमें अर्तव्यवस्ता लड़गडा गई थी, उपुभ्योंक्ता वस्तूओं की कमी हो चली थी प्रोद्रगे की पिछड गई थी और नागरिकों की अकांक्षाओं की पूर्ती में अब ये ऐस अफल हो रहा था क्योंकि जादातर जो धन है जादातर जो कहें कि हम पैसा है वो विकासकारियों की बजाए जनता के कल्यान की बजाए हत्यारों की निर्मान पर खर्च हो रहा था हत्यारों की होड में अपनी एक स्थीति अच्छी बनाय रखने के लिए खर्च हो रहा था 15 गंडराजों से मिलकर बना हुआ सोव्यत संग था लेकिन रूस का हर मामले पर प्रभुद्व था इसलिए जो बाकी गंड राजे थे वो अपने आपको पेक्षित और पिछडा हुआ मैसूस कर रहे थे इसी कारण उनमें अब रोस व्याप्त हो चला था तो ये समश्याएं सोवियत संग के सामने सोवियत प्रणाली के सामने आई थी फिर मिखाईल गर्बा चोव आते हैं सोवियत संग के एक नेता आते हैं मिखाईल गर्बा चोव उन्होंने अब समवाली कमान इन सुधारों की हमने देखा समश्याएं की सिधर इस्तर की थी आर्थी की स्तिती थी वो पिछड चुकी थी जनता में रोस था सारी संस्ताइं प् पास नहीं बची थी तो मिखाईल गर्बा चोव ने सुधारों का रास्ता अपनाया और ये 1985 में कम्यूनिस्ट पार्टी के महा सचीव बने इनका प्रियास था कि पस्चिम के साथ संबंदों को सामाने बनाया जाए क्योंकि पस्चिम के साथ संबंद सामाने नहीं थे होड क प्रतिश्प्रधा के थे और इसी कारण से इस देश को बहुत सारा खर्च अपना अथियारों पर और सेन्ने खर्च पर करना पड़ रहा था तो इनोंने ये अपनाया कि इनका प्रियास था कि पस्चिम के साथ हम संबंद सामाने बनाएंगे सोवेत संग को लोकतांतरिक बत तुर लगाम लगाएंगे और इसलिए ये दो नीटी लेकर आये मिखाईल गरबा चोव, पेरोइस्त्राइका और गलास नोस्थ पेरोइस्त्राइका इसको पुर्णर रचना भी हम कह सकते हैं गलास नोस्थ यानि खुलापन और ये दोनों नीतियां थी ये आर्थिक औ और सामाजिक सुधार के लिए अपनाई गई थी तो क्या इन नीतियों का परिणाम हुआ क्या इन नीतियों से सोवियत संग की इन संस्थाओं में सुधार हो पाया क्या इन नीतियों से सोवियत संग के संबंद सामाने बन पाई देखते हैं चलिए इस नीतियों की परिणीते क इस रूप में हुई इस नीतियों की प्रनीतियों में हम सबसे पहले देखेंगे कि पुर्वी उरोप के देशों की जनता ने सरकारों वे सोवियत नियंतरन का विरोध किया। गौरबाचों की सुधार नीतियों का जो कम्यूनिस्ट पार्टी की नेता थे उन्होंने विरोध किया। खासकर जो यूरोपी कृत गंड़ाजे थे यहां ऐसा हुआ कि उन्होंने जो केंद्री कृत सत्ता थी सामेवाली सासन परणाली थी सरकार का अर्थ व्यवस्था पर केंद्री करण था। उसको मानने से इन यूरोपी कृत गंड़ाजे थे पूरवी यूरोप के गंड़ाजे जो की सोवियत खेमे में थे इन्होंने इस व्यवस्था को मानने से इनकार कर दिया था। लेकिन जो मध्य इशियाई गंड़ाजे थे उन्होंने अपने लिए स्वतंतरता की मांग नहीं की वो सोवियत खेमे के साथ ही सोवियत संग के साथ ही रहना चाहते थे। अब देखते हैं सोवियत संग का विगटन। कम्यूनिस्ट पार्टी को इन्होंने प्रतिबंधित कर दिया। स्वतंतर राज्यों की राष्ट्र कुल का गठन हुआ और मध्य इशियाई जो गंड़ाजे हैं इनको इनका संस्थापक राजे बनाया गया। इनको स्वतंतर राज्यों की राष्ट्र कुल का संस्थापक राष्ट्र बना दिया गया। रूस की अगर हम बात करें तो सोव्यत संग का उत्राधी कारी अब रूस को बनाया गया। क्या जाना था। सोव्यत संग के विगटन के कारण क्या-क्या रहे ये हमें जानने बहुत आवश्यक है। क्योंकि हमने सुरुवात में देखा कि यहां उन्नत संचार परणाली थी और उन्नत उर्जा संसाधन थे। सरकारी कारिये भी बहुत अच्छे से हो रहे थे। पिर हमने देखा कि गर्बाचों ने सुधार के प्रियास भी किये। फिर भी सोव्यत संग का विगटन हो गया। तो आखिर क्या कारण थे सोव्यत संग के विगटन के। तो पहला कारण तो गतिरुद अर्थ व्यवस्ता को ही हम लेंगे। ये संसाधनों का अधिकांश भाग था वो परमाणू अतियारों पर और सिन्ने खर्चों पर हो रहा था। अर्थ व्यवस्ता का अधिकांस खर्च अधिकांस पैसा जो कि इस देश के पास था। वो सिन्ने खर्च पर हो रहा था, थियार बनाने में हो रहा था, ना कि आमजन के कल्यान में हो रहा था। पुर्वी उरोप के पिछलगू देशों पर भी खर्च हो रहा था, क्योंकि इन देशों को सोवेत खेमे में बनाए रखना आविश्यक था, तो इन देसों की जरुतों को पुरा करने के लिए इनको खेमे में बनाए रखने के लिए इन देसों पर भी जो अर्थ व्यवस्ता थी उसका खर्चा वहाँ जा रहा था साथी उपभोगता वस्तों की कमी हो चली थी किस कारण यहां सारा का सारा पैसा यहां सारा का सारा धन चले जाने के कारण उपभोगता वस्तों की कमी हो गई और अब जनता थी वो आसंकित हो गई थी संदिहाश्पद हो गई थी राजव्यवस्था के प्रती जनता को अब ये लगने लगा था कि जो राज व्यवस्ता है जो उनकी सरकार है वो जन कल्यान के लिए नहीं अपी तो अपनी प्रतिश्प्रधा के लिए अपनी हत्यारों की होड के लिए अपना प्रभाव जमाने के लिए अपनी शक्ती प्रदर्शन के लिए ज़्यादा काम कर रही है पस्चिमी मुलकों के बारे में यहां के नागरिक थे वो जानकारी ले रहे थे और इसलिए यहां के लोगों को पता चल पा रहा था कि पस्चिमी मुलकों में लोगों कितने अच्छे से रह रहे हैं वहां के अर्थ व्यवस्ता कितनी उन्नत है, वहां चिकित्सा सुईधाएं कितनी उन्नत है वहाँ लोगों की कहें कि जीवन इस तरह है वो कितना अच्छा है और इस वज़े से उनके अच्छे जीवन की जो बाते हैं वो उन तक पहुँच रही थी और अब वो भी स्वपन निले लगे थे कि अगर यहाँ भी पुंजिवादी व्यवस्था होती अगर यहाँ भी उदार लोकतंत्र होता तो हमारा भी जीवन इस्तर हमारा भी जीवन उतना ही खुश हाल होता तो अपनी राजव्यवस्था और पस्चिमी राजव्यवस्था के अंतर को वो समझ रहे थे और उन्हें प पार्टी में अब खुलापन नहीं रह गया था यहां अभिव्यक्ति की आजादी नहीं रह गई थी। कारण है, जनता की जाग रुखता है, सोवियत संग के विक्टन में बहुत सारे कारण हमारे सामने आए, लेकिन कारण अभी और भी बाकी हैं। पारे में दो सोच हैं। पहले सोच तो यह है कि गरवचयों की पदती थी, वो धीमी कार्ये पदती थी। और इसलिए निरास जनता है वो धीरज खो बैठी। मतलब कि जनता इंतजार नहीं कर पाई उन नीतियों का जो परिणाम है उसके आने का। साथ ही Communist Party और सोव्यत व्यवस्ता से फाइदे में रहने वाले जो लोग थे, वो कह रहे थे कि गरवचयों हैं, वो जल्दबाजी दिखा रही हैं। क्योंकि जो Communist Party थी उसकी नीतियों की वजह से बहुत सारे लोग थे, वो फाइदे में थे, उनको फाइदा पहुच रहा था, उनकी हिदसाधन हो रहा था, तो उनको तो ये मानना था कि गरवचयों हैं, वो जल्दबाजी कर रही हैं। वहीं आम जनता को ये लग रहा था या फिर दूसरे जो लोग हैं उनको ये लग रहा था, कि इनका कार्य बड़ी धीमी गती से हो रहा है, इनकी गती बड़ी धीमी थी उनकी सुधार की, और उन सुधारों के परिणाम आतें, उसमें देर लग गई थी, और जो जनता थी, निरास जनता थी और जनता में गुसा था पस्चिमी देशों की जीवन पदक्ति थी उसके बारे में वो जान चुकी थी इसलिए जनता इतना धिरज नहीं धर पाई इतना सैयम नहीं रख पाई और साथ ही हर तरब से समर्थन हम देख रहे हैं कि गोर्बा चेव का जाता रहा दोनों ही तरब से उनकी अलोचनाए हुई क्योंकि वो लोगों का मुह भंग धालना थी कि गोर्बा चो थे वो खुद ही अपनी नीतियों का बचाव नहीं कर पा रहे थे अर्थवयवस्ता को सुधाने के प्रियास जब हम देखते हैं तो नोंने प्रसासनिक सांचे में ढील दी और अर्थवयवस्ता को सुधाने के प्रियास किये लेकिन जनता की जो अकांक्षाई थी उनकी जुआर भाटे को पकाबू पर पाना ऐसंभव हो गया था जैसे ही गोरबाचेव ने सुधार की बात की प्रसासन में ढील दी अर्थवयवस्ता में सुधार की बात की जनता जो अकांक्षाउं से भरी पड़ी थे इतने दिनों से जो कहें की तरस्त थी परेशान थी उनकी भावनाओं का जो जुआर आया उस जुआर भाटे को ये प्रसासन ये नीदियां संभाल नहीं पाई थी और देखते हैं विक्टन के कारण की रूस, एस्टोनिया, लताविया, लिथुआनिया, युक्रेन, जार्जिया जैसे गंडराजी थे यहाँ पर राष्टरवादी और संप्रभूता की इच्छा का उभारोचला था दो विचार यहाँ पर काम करते हैं, एक विचार तो यह है कि जो गौर्बाचेव ने सुधार की प्रणाली लेकर आए, इसकी बज़े से सोवियत संग का विक्टन हुआ, लेकिन दूसरा विचार यह कहता है कि अगर ये सुधार ना भी होते, तो भे अंदरूनी संगर्ष होना ही था, क्योंकि रास्त्रियता की भावना और तडप सोवियत संग के इतिहास में जारी थी, अगर वो सुधार के प्रियास ना भी होते, प्रसासन में ढेल ना भी दी जाती, तो भे अंदरूनी संगर्ष होते, आजादी की मांग की जाती और सोवियत संग का विक्टन ह लेकिन दूसरा विचार ये कहता है कि गौर्बाचेयू की सुधारों ने राष्टरवादियों के ऐसंतोष को भढ़काया और इसलिए उन पर सासकों का नियंत्रण नहीं रहा तो देखे हमने बहुत सारे कारण सोवियत संग के विगटन के इसमें चाहे हम आर्थिक बदहाली देखें जनता की या फिर प्रसासनिक जो गतिरूद था प्रसासनिक कारिये रूस के अंदर अच्छे से नहीं हो पा रहे थे ब्रस्टाचार था नोकर साही का सिकंचा था गौ हो चुका था 1991 में अब चोंकाने वाली घटना इसमें एक सामने आती है हमारे कि सोवियत संग के अंदर सामिल जो गंड़ाजे थे उनमें जो पुर्वी यूरोप के गंड़ाजे थे वो सम्रद्ध थे वहीं मध्धे इशिया के गंड़ाजे थे वो गरीब राजे थे तो य वहां साइद राश्ट्रवाद की भावनाओं का जुआर आएगा वहां की लोग हैं वो जादा अच्छे जीवन के लिए जादा अच्छे खुशाल जीवन के लिए और सुतन्तरता के लिए पहले संगर्ष करेंगे या फिर वहां आंदोलन उठ खड़ा होगा लेकिन चोंक से पहले अलग होने की बात अलग होने के घटना कर्म हुए तो क्या कारण थे इसके चलिए जानते हैं देखिए पुर्वानु मानधा की सोव्यत संग के मध्धे एशियाई गंडाजयों में राश्ट्रवादी अकांक्षाओं का उभार सबसे अधिक होगा क्योंकि ये रू नजर आया कारण ये था कि यहां के आम लोग अपने आपको मध्धे एशियाई लोगों से अलग थलग मैसूस कर रहे थे और इनके मन में ये भाव घर कर गया था कि ज़्यादा पिछड़े इलाके सोव्यत संग में सामिल करने में उन्हें भारी कीमत चुकानी पड़ रही ह ये भाव उनके मन में क्यों घर कर गया होगा देखो हमने पड़ा था अभी कि जो सोव्यत प्रणाली थी वो राज्यी नियंत्रित प्रणाली थी राज्ये का पूंट या नियंत्रन था अर्थव्यवस था और समानता इस्थापना का प्रियास किया जाता था तो हुआ ये क ये पहले से सम्रद्ध थे और समानता इस्थापना की प्रियास के लिए जो रज्य की योजनाई थी लोक कल्यान की योजनाई थी वो ज़्यादा तर जो गरीब और पिछड़ा रज्य था वहाँ पर ज़्यादा चलाई जा रही थी अर्थात वहाँ ज़्यादा धन कहें कि हम लगाया जा रहा था तो इन राजियों को ये लगा कि हमारी समर्दिका फाइदा समानता की स्थाबना करने के लिए उनका गरीबी और पिछड़ा पंदूर करने के लिए वहाँ लगाया जा रहा है और इन लोगों की परिशानी बढ़ रही थी इस वज़े से इनके मन में ये ववस्ता घर कर गई कि सोवेत गनराजे में जो गरीब और पिछडे राजे हैं उनको सामिल किया गया इस वज़े की कीमत है वो उनको चुकानी पड़ रही थे और इसलिए इहां सबसे पहले विरोध की जो भावनाई है वो उठी अलग होने की जो जुआर है वो आया तो देखा हमने सोवेत संग की विगटन की इस पूरे कालकरम को कि किस तरह से कौन कौन सी घर्टनाई सोवेत संग की विगटन का कारण बनी और कौन सी क्षित्र थे वो सोवेत संग के साथ रहना चाते थे कौन से राजे थे जो सोव्यत संग से अलग होगर पुंजीवादी उदारवादी लोकतंत्र के प्रणाली को अपनाना चाह रहे थे लेते हैं प्रश्न प्रश्न संख्या एक सोव्यत प्रणाली क्या थी और ये कब अस्तित्व में आई थी सुरू में पढ़ा था हमने सोव्यत प्रणाली क्या थी कब अस्तित्व में आई थी और किस विचारधारा पर ये आधारी थी लिखना है आपको क्योशन नंबर दो बर्लीन की दिवार गटाने की घटना कब एवं हुई और ये किस से संबंदी थे बर्लीन की दिवार की हमने बात की थी शुरुवात में ही ये सीतियुद का एक तरह से चरम बिंदू था या फिर एक बहुत बड़ा प्रतीक थी सीतियुद का पुर्वे जर्मनी की लोगों ने इसको गिरा दिया था इस बारे में आपको लिखना है सोवियत संग के विक्टन की क्या-क्या कारण रहे एक बहुत बड़ा उत्तर इसका तयार होगा सोवियत संग के बहुत सारे विक्टन की कारण है चाहे वो आर्थिक कारण है चाहे वो प्रशाशनिक कारण है वो राजनीतिक कारण है साथ ही वो सुधार की नीतियां जो गौर्बाचेव लेके आये थे तो ये बहुत सारे कारण है जो कि आपको बिंदु वार लिखने है एक बहुत अच्छा सा उत्तर इसका आपको तयार करना है धन्यवाद